नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। तो ये भोलेनाथ का डमरू आपके लिए, ये हमारे जीवन में खूब सारी खुशियां लेकर आए और जिंदगी में बहार और बरकत दे। आज मैं डॉक्टर वाई राखी आपको बताऊंगी डमरू और बीन से जुड़े हुए अचूक उपाय जो शायद यूट्यूब में आपको कोई नहीं बताता होगा, लेकिन आपको पता ही नहीं है जो डमरू हर वक्त भोलेनाथ के हाथ में रहता है और इसे बजाकर वो गौरा को खुश करते हैं। अगर आप उन्हें ये डमरू गिफ्ट में दें तो वो आपको क्या क्या दे सकते हैं। हर किसी को उसकी फेवरेट चीज़ देनी चाहिए। किसी को फ़ोन पसंद होता है, किसी को डमरू पसंद होता है, किसी को खाने का शौक होता है, किसी को घूमने का शौक होता है। तो शंकर भगवान को ये बेहद पसंद है। आज इस चमत्कारी डमरू के उपाय मैं बताऊंगी आपको। नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। इस वक्त आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। घर में सब कैसे हैं? पहले कमेंट में जाके जय माता दी लिख दीजिए, जिससे मुझे पता चले कि you guys are fine, बिल्कुल ठीक हैं, बिंदास हैं और घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। ईश्वर करे आपके घर में कभी किसी चीज़ की कोई कमी हो भी ना। आप बिंदास रहें, मस्त रहें, खुश रहें। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और सब घर के बड़ों को, पितरों को, आपके गुरुओं को मेरा नमन, मेरा प्रणाम। और बिंदास रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। कोई काम ऐसा करिए जिससे आपकी वजह से किसी के चेहरे पर मुस्कान हो। सावन का ये पावन महीना और ये डमरू, ऐसा छोटा सा डमरू बाजार में मिलता है, इसे खरीद कर क्या क्या कर सकते हैं हम, चलिए जानते हैं। अगर आपकी किसी भी चीज़ की इच्छा है और वो पूरी नहीं हो रही तो आप क्या करें, सोने का, चांदी का, प्लास्टिक का या ये मेटल का है, लकड़ी भी है इसमें, ऐसा एक डमरू बजाकर बहुत देर तक बजाते रहिए, ओम नमः शिवाय, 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 और ऐसे जाकर सावन में शंकर जी को अर्पण कर कर आ जाइए। बस आपकी जैसी भी इच्छा क्यों ना हो, सोना हो, चांदी हो, प्लास्टिक हो, लकड़ी हो या टॉय हो, अगर कुछ भी नहीं कर सकते तो पेपर में उसका प्रिंट आउट ही निकाल लीजिए, बट आप शिवलिंग पर इस बार डमरू अर्पण जरूर कर कर आएंगे। आपकी कैसी भी इच्छा क्यों ना हो, वो अर्पण पूरी हो जाएगी। अब बीन नहीं है मेरे पास, वरना मैं बीन भी बजा कर दिखाती आपको। यही सेम चीज आप बीन के साथ भी कर सकते हैं। आप बीन भी भगवान को अर्पण कर कर आ सकते हैं। आपकी जैसी भी इच्छा क्यों ना हो, वो आपकी अवश्य पूरी होगी। किसी भी सपेरे को सावन के इस पावन महीने में बीन अर्पण कर दीजिए। आपको मुझे बीन बजानी नहीं आती, लेकिन सपेरे को बजानी आती है। और अगर आप ऐसा जो है नाग पंचमी वाले दिन करेंगे तो बेहद ही उत्तम।
उससे वो बहुत खुश हो जाएगा। बीन की धुन से सांप जो उसके पास रहते हैं वो उस बीन की धुन को बहुत पसंद करते हैं। वो जब भी बजाएगा, ऐसा मत सोचिए कि सांप हमेशा बीन की धुन बजाकर सांपों को पकड़ लेगा तो हम क्यों दें। कई बार सांप किसी के घर घुस जाते हैं तब भी तो बीन बजाने से ही बाहर आते हैं ना। तो बीन के हमेशा नेगेटिव इफेक्ट्स मत देखिए, पॉजिटिव भी देखिए। ये सपेरे सांपों का खेल भी करते हैं, सांपों को खुश करने के लिए बीन बजाते हैं और सांप नाचते भी हैं। अब आप और मैं उस दुनिया में नहीं रहते इसलिए हमें ये बातें नहीं पता, लेकिन बीन दान करना सावन के महीने में किसी सपेरे को या शंकर भगवान के मंदिर में रखकर आने से आप पर विशेषकर कृपा होती है। डमरू घर के अंदर हमेशा होना चाहिए। इस डमरू में यहाँ एक मोती लगा हुआ था, अभी जब मैं इसे बजाने के लिए उठा रही थी तो वो मोती कहीं नीचे गिर गया, वरना ये और बहुत तेज बजता। तो अपने ऑफिस में, अपने घर में, अपने मंदिर में एक डमरू लाकर जरूर रखें, ये शुभता का संकेत है। डमरू इतना छोटा सा लोग गले में भी पहनते हैं, खासकर मैंने अजय देवगन जी को पहने हुए देखा है। तो डमरू बच्चों के गले में भी पहनाया जाए तो उन्हें डर नहीं लगता। और डमरू जिसकी आवाज सुनकर पिशाच सब भाग जाते हैं, ये शंकर भगवान का डमरू है। आप चाहें तो इसका बहुत अच्छे से टैटू भी बनवा सकते हैं अपने हाथ पर, और आप चाहें तो बच्चे को चांदी, सोने या पीतल का छोटा सा डमरू गले में पहना सकते हैं। अपने गले में, अपने जहां पर आप धन रखते हैं वहां पर भी छोटा सा डमरू रखना बेहद ज़्यादा शुभ होता है। वो चांदी का हो, लकड़ी का हो, प्लास्टिक का हो, लेकिन आप अगर चांदी का रखें तो मैं आपको बताऊं चांदी का डमरू छोटा सा आता है, कोई महंगा नहीं आता। तो आप ज़रूर अपने धन वाले स्थान पर डमरू रखें। गर्भवती महिलाओं को अगर डमरू चांदी के अंदर चांदी का पहना दिया जाए तो उनका गर्भ कभी गिरता नहीं और उनके बच्चों को कभी नुकसान नहीं होता। डमरू ऊपरी बाधाओं से, जादू टोने और तंत्र विद्याओं से हमें बचाता है। आपके जब परिवार में बच्चे, घर में सब लोग हों तो माँ को चाहिए कि पूजा के बाद अपने पूजा स्थान पर थोड़ी देर डमरू भी जरूर बजाए। जहां पर बच्चे को रात को बुरे सपने आते हैं, नींद नहीं आती, वहां सोने से पहले डमरू बजाया जाए तो नींद आनी अच्छी हो जाती है। इस जगह पर स्वास्तिक बनाकर और इस जगह पर ओम लिखकर मंदिर में जाकर ये डमरू गौरा माँ को अर्पण कर कर आइए। इससे आपकी जो भी इच्छा हो वो जरूर पूरी होती है। डमरू का साइज बड़ा और छोटा भी हो सकता है। जो लोग, आपने देखा होगा कि कावड़ लेकर आते हैं लोग, उन्हें भी गिफ्ट के स्वरूप डमरू देते हैं। आपने सोचा कभी ऐसा क्यों होता है? अरे क्योंकि हम लोग उन्हें शिव का ही रूप मानते हैं। हम सोचते हैं शंकर भगवान सामने से सीधा कावड़ लेकर आ रहे हैं तो उन्हें डमरू भेंट देना बहुत अच्छा होता है। सावन में डमरू किसी अपने दोस्त को जिसका काम वाम सब बंद हो गया उसे भेंट स्वरूप दीजिए कि तू ये डमरू सुबह शाम बजाए कर, शंकर भगवान का नाम ले और ये डमरू की चेन गले में पहन ले, डमरू गले में पहन ले या उसका एक टैटू बना ले, देख तेरी जिंदगी में कितना बदलाव आएगा। सलाह दे के देखिए किसी को जिंदगी में बदलाव आएगा। अपने पर्स में भी एक छोटा सा चांदी का या प्लास्टिक का या मेटल का या सोने का डमरू ज़रूर रखें। अगर आपका विवाह नहीं हो रहा है तो शिव मंदिर में डमरू बजा कर रख कर आइए और उनसे प्रार्थना कीजिए कि अगले सावन से पहले मेरा विवाह हो जाए। डमरू अगर मदारी को भेंट स्वरूप दिया जाए तो भी ये एक मंगल का बहुत अच्छा उपाय है। इससे आपके कर्जे उतरना शुरू होते। अगर आपको वाहन का सुख चाहिए और आप चाहते हैं कि आपको वाहन का सुख जल्द मिले तो मंगलवार वाले दिन डमरू आप मंदिर में रखकर आइए, आपको वाहन का सुख जल्द मिलेगा। अपने ऑफिस में डमरू को इस तरह से छुपा कर रख दीजिए कि आने जाने वाले किसी भी व्यक्ति को ना दिखे। अब जैसे ये मेरा ऑफिस है और मुझे डमरू को छुपा के रखना है तो मैं वहाँ कहीं कोने में ऊपर छुपा के रख दूँ। वैसे ये मेरे ऑफिस में ही रहता है डमरू और कई सालों से है, तो भी आपको ऑफिस के अंदर से नकारात्मक ऊर्जा जाती हुई दिखाई देगी। ये एक बहुत बड़ा वास्तु का खास उपाय है। बहुत सारे लोग अपने घर के बाहर मंदिरों में देखते होंगे कि ऐसे त्रिशूल खड़ा है और त्रिशूल के ठीक यहाँ पर डमरू है। आप चाहें तो त्रिशूल खरीदकर उसमें यहाँ डमरू लगाकर शंकर भगवान को देकर आ सकते हैं, क्योंकि शंकर भगवान भी जब त्रिशूल पकड़ते हैं तो उनके त्रिशूल में ही ये डमरू फंसा हुआ होता है। ये भी सावन के एक अजीब, अलग और बहुत कारगर उपाय है, क्योंकि सीधी सी बात है, आप किसी भी इंसान का बर्थडे केक लेने जाते हैं या बर्थडे होता है तो क्या करते हैं, उसकी फेवरेट चीज़ों को देखते हैं, उसे क्या फ्लेवर पसंद है, वो क्या खाता है, क्या चीज़ें करनी चाहिए। तो भगवान का जब सावन का महीना आया तो इस बात को समझिए कि अच्छे उपाय कीजिए जिससे भगवान को फायदा हो। डमरू और बीन बहुत अच्छा उपाय है। अगर आपको अपनी ज़िंदगी में चारों तरफ से बाधाएं लग रही हैं, कोई काम नहीं हो रहा, तो एक त्रिशूल खरीदिए, उसमें डमरू लगाइए और शंकर भगवान को जाकर सावन के इन 5 सोमवार में से किसी भी सोमवार अर्पण कर कर आइए, जिससे आपका काम बहुत जल्द होने लगेगा और जिंदगी में बदलाव आएंगे। आपको ना त्रिशूल, डमरू और बीन और गंगा जल, इसका एक छोटा सा टोकरी में पैक बनाइए और भगवान से कहिए आपकी सारी फेवरेट चीज़ें मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और आपको तोहफे में दे रहा हूँ, और मेरी फेवरेट चीज़ें आप मुझे दे दीजिए। मुझे ये चाहिए, मुझे एक सरकारी नौकरी चाहिए, मुझे उस लड़की से शादी करनी है, मुझे घर बदलना है, मुझे फ़ॉरेन जाना है, मुझे ये ट्रांसफ़र चाहिए। उनकी फेवरेट चीज़ें उनको देकर आइए, घंटी बजाइए, ताली बजाइए, पीछे मुड़कर मत देखिए और ये उपाय आप कर रहे हैं इसका जिक्र किसी से मत कीजिए। आपको जीवन में जो चाहिए वो आपको तुरंत मिल जाएगा। यकीन नहीं है, कर कर देख लीजिए। जय माता दी। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के 78 कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।